नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सही जानकारी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप लोगों के लिए ये वीडियो मैं लेकर के आया हूँ ताकि आप लोग ये जान पाएँ कि आखिर बोनस जो होती है वह किसको किसको मिलती है, इसको किस प्रकार से आप कैलकुलेट करते हैं और ये क्या होती है, ये कितने प्रकार की होती है, साथ ही दोस्तों ये किसको नहीं मिलती है। तो देखिए पूरी जानकारी इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे और जानकारी हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो उनसे अनुरोध, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, जो लोग पूरी जानकारी को भली भांति जानना चाहते हैं, इसके बारे में और ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं, तो उनके लिए मैंने वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वो लोग वहाँ पर जा कर के क्लिक करके इस पूरी जानकारी को पढ़ सकते हैं। या फिर दोस्तों आप लोग किसी भी ब्राउज़र में सही जानकारी डॉट कॉम टाइप करके भी इस वेबसाइट पर आकर के ये पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आखिर बोनस क्या होती है। तो दोस्तों, बोनस कर्मचारियों द्वारा किसी कंपनी अथवा संस्थान के लिए किए गए वार्षिक कार्य से होने वाली कमाई अथवा राजस्व के अर्जन का हिस्सा होता है। यह बोनस बोनस भुगतान अधिनियम 1965 की धारा 35 ए के अनुसार किसी कर्मचारी को दिया जाता है। अब बोनस कितनी मिलती है? तो दोस्तों, यह उस कंपनी में हुए समस्त उत्पादन द्वारा अर्जित राशि पर निर्भर करता है कि आखिर आपको कितना मिलेगा। कर्मचारी का जो मूल वेतन है उसका 8.33% से लेकर के अधिकतम 20% तक हो सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों बोनस किसको मिलती है। तो दोस्तों, किसी भी कंपनी अथवा संस्थान में काम करने वाले कम से कम 20 व्यक्तियों का समूह होना आवश्यक है, यह तभी दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों यदि बात करें हम कि बोनस कितने प्रकार की होती है, तो यह दो प्रकार की होती है। एक होती है प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस। यह बोनस उन लोगों को दी जाती है जो कि उस विभाग में कार्य करते हैं जिस विभाग द्वारा कमाई ज़्यादा की जाती है। कहने का मतलब वो लोग कमाई का ही काम करते हैं, जैसे कि दोस्तों रेलवे हो गया। इसके अलावा दोस्तों होती है नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस, तो ये होती है गैर उत्पादकता बोनस। तो दोस्तों यह उन विभागों को दी जाती है जो कि किसी प्रकार का कोई भी उत्पादन कार्य नहीं करते हैं, जैसे कि सशस्त्र सेनाओं के अर्धसैनिक बल और आर्मी, एयरफोर्स, नेवी आदि। बात करें यदि दोस्तों हम रेलवे के कर्मचारियों को इस साल कितना बोनस मिलेगा, तो कोरोना की वजह से दोस्तों इस बार कम बोनस मिलेगा और इस बार जो बोनस मिलेगा वह मिलेगा सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये, जो कि उनके खाते में डायरेक्ट ही पे कर दिए जाएंगे। साथ ही यदि बात करें हम सशस्त्र सेनाओं में मिलने वाले बोनस की, तो दोस्तों ये ऑलरेडी निर्धारित है, जो कि दोस्तों आपको पिछले साल मिला था वही इस साल भी मिलेगा, जो कि पे कमीशन के साथ ही इसे निर्धारित कर दिया जाता है। दोस्तों जो लोग बोनस की गणना से संबंधित यानी Calculation से संबंधित जानकारी चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, या फिर सही जानकारी टाइप करके वो लोग यहाँ पर आ करके पूरा ये आर्टिकल पढ़ करके अच्छे प्रकार से पूरा फार्मूला देख करके वो लोग इसको निकाल सकते हैं और पूरा ये जानकारी देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों यदि बात करें हम इसमें बोनस के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, तो दोस्तों सीधी सी बात है, जो भी किसी भी विभाग के अराजपत्रित यानी कि नॉन गजेटेड ऑफिसर, उसके साथ ही दोस्तों कर्मचारी और उसके जो कैजुअल लेबर होते हैं उन्हें दी जाती है। साथ ही यदि बात करें कि आखिर इस एक्ट के अंतर्गत कौन-कौन से कर्मचारी हैं जिनको बोनस नहीं दिया जाता है, यानी कि जो इस बोनस को पाने का हक नहीं रखते हैं, तो सबसे पहले आता है जीवन बीमा के कर्मचारी, उसके बाद है मार्च एंड शिपिंग एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन की धारा बयालीस के अंतर्गत आने वाले नाविक, जल परिवहन के कर्मचारी, वे सार्वजनिक संस्थानों के कर्मचारी जो सरकार द्वारा नोटिफाइड किए गए हैं, IFCI, deposit insurance corporation, agriculture refinance corporation, किसी भी फाइनेंशियल कॉरपोरेशन के कर्मचारी जो कि state financial corporation act SFC उन्नीस सौ इक्यावन की धारा तीन व तीन ए के अंतर्गत आते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के कर्मचारी, कॉन्ट्रैक्टर द्वारा कॉन्ट्रैक्ट पर रखे गए बिल्डिंग ऑपरेशंस, नो प्रॉफिट संस्थान, इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी, शैक्षणिक संस्थान के कर्मचारी, वह कर्मचारी जो कि डाक वर्कर्स एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत रजिस्टर्ड या लिस्टेड हैं, वे कर्मचारी जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोलेड इंडस्ट्री में काम करते हैं उन्हें यह नहीं मिलेगी। आशा करता हूँ ये जानकारी और वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, काफ़ी कुछ आपको इसमें सीखने को मिला होगा। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही दोस्तों जो लोग CSD car price list अथवा कार खरीदने प्रोसेस संबंधी या सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय से संबंधित न्यूज चाहते हैं वो लोग सही जानकारी डॉट कॉम वेबसाइट अथवा यूट्यूब चैनल पर पधार करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलता हूँ एक ऐसी ही नई जानकारी के साथ आने वाले अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।